hand feeding कराएंगे तो कोशिश करेगा जो हम लोग जो वाटर यूज़ करते हैं हेल्दी होने का जो सिम्टम है ये इस एरिया तो। और तो हाई फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, मैं हूं सैकत और आप सभी को मैं मेरे YouTube channel Basona bird aviary में मैं करता हूँ बहुत बहुत स्वागत। फ्रेंड्स, इंक्यूबेटर में मैंने जो जो इतने सारे एग्स दिए थे आपके सामने, मतलब sun conure को जो एग दिए थे और <laughs> वो तो सक्सेसफुली हैच हो चुका है, एक चिक्स उसमें से बाहर भी आ चुका है और आज उसका चिक्स को उम्र भी हो रहा है आज तीन दिन, ठीक है। और देखिए पहले पहले मैं एक सेल दिखा देता हूँ आप लोगों को। आइए, ये देखिए इंक्यूबेटर अभी भी चालू है और ये देखिए फ्रेंड्स, इसी सेल से वो चिक्स जो है बाहर आया था। देख सकते हैं कितना अच्छा से सेल जो है उसने तोड़ के बाहर आया है। वाह, बहुत ही अच्छा। अब मैं चिक्स को भी दिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। और अभी एक एग्स अभी भी है इसके अंदर जो कुछ दिन में निकलने वाले हैं। और यहाँ पे मेरा ब्रूडर, इंक्यूबेटर में क्या होता है, इंक्यूबेटर में जो एग्स हैं उसमें हैच कराया जाता है और जब भी चिक्स हैच हो जाता है उसके तीन से चार घंटे बाद उसको हम लोग ब्रूडर में शिफ्ट कर देते हैं। अगर तुरंत दिख, दिखने को मिल जाए तो तुरंत ही हम लोग शिफ्ट कर देते हैं, नहीं तो तीन चार घंटे के बाद भी अगर वॉच करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि हमेशा अपना इंक्यूबेटर को जो है जब भी वो फर्टाइल मतलब जब भी उनको चिक्स आने का टाइमिंग हो जाए, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी डेज़ के टाइम से ही ट्वेंटी डेज़ के टाइम से आपको हर तीन घंटे के अंदर एग्स को जो है वॉच करते रहना होगा, ताकि अब आपको जब भी चिक्स उसमें से बाहर निकले तो आप उसको तुरंत ब्रूडर में शिफ्ट कर पाए। उसी तरह मैंने भी वॉच किया था और जैसे ही चिक्स बाहर आए उसको मैंने ब्रूडर में शिफ्ट कर दिया, ठीक है। अभी तो चिक्स बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ज़्यादा एक्टिव भी है और अभी तीन दिन हो गया उसको hand feeding कराते हुए। आज मैं फिर से hand feeding कराऊंगा, तो सोचा एक वीडियो भी बना के मैं आप लोगों के साथ शेयर भी कर देता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं उसको hand feeding करा लेता हूँ। पहले मैं चिक्स को निकालता हूँ बाहर और अभी इसका ब्रूडर का लाइट कर देते हैं ऑन और अभी चिक्स को हम लोग बाहर निकाल देते हैं। अंदर का temperature thirty three point seven है और यहाँ पे देखिए, इसमें यहाँ पे भी एक मैंने एक वॉच टाइप का लगा दिया, ठीक है, घड़ी, जिसमें मैं देख पाऊँ अंदर का ह्यूमिडिटी कितना है। सिक्सटी वन परसेंट अभी अंदर का ह्यूमिडिटी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये लगभग फिफ्टी फाइव से सेवेंटी तक रख सकते हैं अंदर का ह्यूमिडिटी, ठीक है। अभी इसको हटा देते हैं और इसमें हम लोग का एक छोटा सा कटोरी में नन्हा सा चिक्स देखिए सो रहा है। अब इसको भूख भी लगा है तो इसको hand feeding कराएंगे। वाह देखिए, हाय, देखिए नन्हा सा चिक्स, ये देखिए कितना ज़्यादा हेल्दी है। हेल्दी होने का जो सिम्टम है ये इस एरिया तो शाइनिंग होगा और क्या होगा, ये थोड़ा सा मतलब हेवी होगा, मतलब ये फूला हुआ रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब चिक्स जो है वो एक्टिव है, पूरा का पूरा हेल्दी है। और देखिए अभी ये सो रहा है, भूख भी लग गई है, इसका खाना भी पूरा का पूरा डाइजेस्ट हो चुका है, ठीक है। और अभी हम लोग इसको hand feeding देंगे वो। <laughs> अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ हाँ ठीक है। ये मेरे घर में मतलब मेरे इंक्यूबेटर में, होममेड हैंडमेड इंक्यूबेटर में सक्सेसफुली एक से हैच होने के बाद इतना बड़ा हो चुका है। आज तीन दिन इसका उम्र भी हो गया है, ठीक है। तो चलिए इसको hand feeding देते हैं और इसको अभी यहाँ पे रख देते हैं।
और इतना दिन तो मैं पेपर यूज़ करता था क्योंकि मुझे अभी जो चिक्स का पॉटी का ऊपर ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। इसीलिए मैं इस तरह का देखिए पेपर यूज़ करता हूँ ताकि अंदर इसका जो क्या पॉटी किया वो मैं वॉच कर पाऊँ। देखिए इसका पॉटी एकदम टाइट जो कि होना चाहिए जैसे, ठीक है। इसीलिए मैं कुछ दिन लगभग हैच होने का चार से पाँच दिन में पेपर यूज़ करता हूँ, न्यूज़पेपर। आप कोई भी tissue paper, newspaper use कर सकते हैं ताकि आपका जो पॉटी कैसा हो रहा है ये आप वॉच कर पाए। इसके बाद हम लोग आज जो है इसको नेस्टिंग मटेरियल दे देंगे ताकि ये और अच्छा से उसके ऊपर मतलब अभी तो पॉटी सेट हो गया, तीन चार दिन होने के बाद वो थोड़ा सा जो है डर वो ख़त्म हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं रहता। तो चलिए इसी तरह हम लोग hand feeding जो इसका रेडी कर लेते हैं। पहले इसको बहुत ज़ोर से भूख भी लग गया है और देखिए कितना अच्छा से खाना भी खाएगा। इसको अभी ब्रूडर के अंदर रख देते हैं क्योंकि अभी इसका सबसे मेन जो है टेम्परेचर, टेम्परेचर हम लोग को मेंटेन करके रखना होता है हमेशा, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग ने चौंतीस टेम्परेचर में सेट करके रखा, मतलब तैंतीस पॉइंट पाँच जैसे होगा ये मशीन ऑन हो जाएगा और चौंतीस में जाने के बाद मशीन ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी इसके लिए पानी गर्म करके लाते हैं, उसके बाद hand feeding रेडी करेंगे। और चिक्स को जब भी हम लोग hand feeding कराएंगे तो कोशिश करेगा जो हम लोग जो वाटर यूज़ करते हैं वो हमेशा आर ओ मतलब मिनरल वाटर होना चाहिए। तो इसीलिए मैं एक्वागार्ड से थोड़ा सा पानी ले लेता हूँ उसको hand feeding करने के लिए। हाँ, इतना पानी काफ़ी है, ठीक है। इसको अभी हम लोग अच्छा से उबाल लेते हैं इस पानी को। और अभी हम लोग इसमें ए नाइनटीन ऐड करेंगे hand feeding फार्मूला। ये थोड़ा सा ए नाइनटीन मैंने ऐड कर दिया इसमें, और थोड़ा सा, हाँ इतना काफ़ी है। इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं खिलाना है तो बेबी हेल्दी नहीं होगा, ठीक है। जब भी हम लोग आप लोग देखिएगा उनका मदर जो है, जो हम लोग जो सीड्स देते हैं वो पहले उन लोग खाते हैं, उसके बाद अपने बेबीज़ को खिलाते हैं, ठीक है। तो देखिएगा कितना टाइट रहता है उन लोगों का क्रॉप, ठीक है, ताकि उन लोगों का खाना जो हजम करने में मतलब डाइजेस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगे, ठीक है। और हम लोग तो ऐसा नहीं करेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा देंगे, एकदम भी पतला नहीं देंगे ताकि जल्दी जल्दी डाइजेस्ट हो जाए और आपको थोड़ा देर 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 बाद उसको खिलाना पड़े, फीडिंग देना पड़े, ठीक है। इसीलिए थोड़ा सा थिक करना होगा हम लोगों को। हाँ, इतना थिक काफ़ी है। और हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी अपने चिक्स को hand feeding कराएंगे तो जो वाटर रहे वो एकदम आर ओ वाटर रहे, मतलब मिनरल वाटर रहना चाहिए। और जो है या तो अगर मिनरल वाटर नहीं भी है तो अपने जो पानी को ज़्यादा से ज़्यादा बॉइल्ड कर लीजिएगा, तो वो जो है उसका अंदर का जितना सारा जो जो बैक्टीरिया रहता है वो सब चला जाएगा, मतलब वो सब ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो कोशिश करिएगा मिनरल वाटर यूज़ करने का। और इसके बाद जो भी अपने सारे बर्तन कटोरी मतलब जो जो यूज़ करेंगे जिसमें आप लोग hand feeding रेडी करेंगे वो सब साफ़ सुथरा रहना चाहिए, ठीक है। और अभी hand feeding में मिक्सचर भी रेडी हो गया और इसमें हम लोग डाइजेस्टिव एंजाइम हम लोग को ऐड करना होगा, क्योंकि उसका मम्मी पापा जब उसको पेरेंट्स उसका जो मतलब उसको जो फीडिंग कराता है वो लोग पहले क्या करते हैं, खुद से खाना खाते हैं, वो खाना को फिर उगल उगल के उनको खिलाते हैं। तो उनके मतलब अंदर से एक नेचुरल जो जो उन लोगों का हम लोग जिसको लाला बोलते हैं, ठीक है, वो वो लाला ऑटोमेटिकली वो लाला ही उनका डाइजेस्ट करने का काम आता है बेबी का, ठीक है। वो जितना भी हार्ड खाना खिला दे वो देखिए कभी भी बेबी को इंडाइजेशन का प्रॉब्लम नहीं आता। लेकिन हम लोग खिलाते हैं तो थोड़ा सा भी अगर ठीक खिला देते हैं तो इंडाइजेशन का जो प्रॉब्लम आ जाता है। इसका कारण ही है अच्छा डाइजेस्टिव एंजाइम यूज़ करना होगा। जो सारे hand feeding बेबी रहता है उन लोगों के लिए मैं ये हिमालय का बॉनिसन यूज़ करता हूँ, ठीक है। ये भी एक डाइजेस्टिव एंजाइम है, जैसे नियोपेप्टाइन आप लोग यूज़ करते हैं, आप इसका ऑल्टरनेटिव में नियोपेप्टाइन भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं पहला पाँच से छः दिन मैं बॉनिसन यूज़ करता हूँ, उसके बाद मैं नियोपेप्टाइन में इन लोगों को कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है। और तो चलिए इसको अभी थोड़ा सा ऐड करेंगे इसमें, हाँ इतना काफ़ी है। और इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे, हाँ, एकदम परफेक्ट। ये अब hand feeding के लिए रेडी हो चुका है। और इस तरह का एक पतला सा सिरिंज हम लोग यूज़ करेंगे। चलिए पहले चिक्स को बाहर निकाल लेते हैं। चलो इसमें से hand feeding ले ली। पहले hand feeding को टेस्ट करेंगे हम लोग, कितना मतलब ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। हाँ काफ़ी अच्छा है hand feeding. और एक बार अच्छा से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसको फीडिंग करा देंगे। हम लोग देखिए कितना अच्छा से फीडिंग लेगा ये। ये देखिए इसका होठ, इसको ऐसे जस्ट जैसे हम लोग टच करेंगे ये hand feeding लेना स्टार्ट करेगा, देखिए, ठीक है। तो जस्ट आपको इसमें रखना है और देखिए खुद ही ये खाते रहेगा, हल्का हल्का धीरे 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 सिर्फ आपको प्रेस प्रेस करना है। देखिए ये खुद ब खुद खाते रहेगा, देखिए देख सकते हैं। देखिए इसी का साथ क्रॉप भी इसका फुल हो रहा है आस्ते आस्ते। बहुत ज़्यादा नहीं खिलाना है, लेकिन इतना खिलाना कि दो तीन घंटे बाद ये डिज़ोल्व हो जाए और फिर आप इसको आप इसको hand feeding दे पाएँ। मतलब ये हर दो से तीन घंटे के अंदर आपको hand feeding देना ही होगा अपने चिक्स को, ठीक है। और ये ये मतलब ये जो साइकिल है, मतलब हर दो से तीन घंटे बाद आपको hand feeding देना है। जब तक इसका फोर्टीन डेज़ उम्र नहीं हो जाता है तब तक हम लोगों को इसी तरह दो घंटे तीन घंटे बाद बाद ही hand feeding देना हो, देना होगा। उसके बाद जैसे फोर्टीन डेज़ पार हो जाएगा उसके बाद हम लोग दिन भर में इसको अगर चार टाइम भी hand feeding देंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है।
देखिए अभी अच्छा से hand feeding करा दिया। देखिए इसका क्रॉप जो है पूरा का पूरा अच्छा से भर चुका है और इसको भी हम लोग ब्रूडर के अंदर शिफ्ट कर देंगे, ज़्यादा देर इसको बाहर रहना ठीक नहीं है। वाह कितना सुंदर, कितना प्यारा, मतलब <laughs> इंक्यूबेटर में हैच होने के बाद एकदम छोटा से मैं इसको खिला के इतना बड़ा किया हूँ। और इसका पहले भी मैंने मैंने बहुत सारे चिक्स को इसी तरह मैं इंक्यूबेटर में हैच करने के बाद hand feeding करा के इतना ज़्यादा मतलब पूरा का पूरा सेल्फ फीडिंग करा के उसके बाद मैंने ओपन एवियरी में फ्लाई करने के लिए मैंने छोड़ के रखा है, ठीक है। और उसी तरह इसको भी मैं रेडी कर रहा हूँ अपने ओपन एवियरी के लिए। और कुछ स्पेशल मैं ट्रेनिंग इसके साथ आप लोगों को भी शेयर करूँगा, मतलब क्या क्या अपने birds को ट्रेनिंग दे सकते हैं। hand feeding अगर आप छोटा से अपना चिक्स को कराएंगे तो क्या क्या आप ट्रेनिंग दे सकते हैं अपने birds को, वो सब भी मैं इसी चिक्स के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और अभी जो है नेस्टिंग मटेरियल प्रोवाइड करेंगे इसके अंदर, बहुत ही अच्छा फाइन क्वालिटी का नेस्टिंग मटेरियल, वाह बहुत ही सॉफ्ट, इससे बेबी भी अच्छा रहेगा। और ये अगर आप लोगों को चाहिए तो बासोना पेट स्टोर में इजीली अवेलेबल है। तो चलिए इसको अभी रख देते हैं इसके अंदर। हम्म अब हो गया परफेक्ट। चलिए इसको भी रख देते हैं ब्रूडर के अंदर। फिर हम लोगों को तीन घंटे बाद इसको जो है निकाल के hand feeding देना होगा। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं आज का वीडियो से आप लोगों को थोड़ा बहुत भी हेल्प मिला होगा अपने hand feeding चिक्स को कैसे बड़ा करें, इस बारे में मैंने आप सभी के साथ बात किया है, वीडियो भी शेयर किया। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो अपने सारे फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि हाँ अपने hand feeding बेबी को कैसे बड़ा किया जा सकता है। और आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।